आखिर स्टॉक मार्केट और ट्रेडिंग का डॉक्टर Babasaheb Ambedkar से क्या संबंध है, जिसे हम नहीं जानते? तो जय भीम दोस्तों, आप देख रहे हो the Buddhist words YouTube channel. तो दोस्तों, हमारी आपसे एक ही विनंती है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और हाँ, अगर आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देख सकते तो अभी वीडियो को छोड़ दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, स्टॉक मार्केट और ट्रेडिंग का डॉक्टर Babasaheb Ambedkar जी से क्या संबंध है? अगर आपके मन में भी ये सवाल है तो मैं आपको इस सवाल का जवाब देने जा रहा हूं। आज भी हमारे आसपास ऐसे कई लोग हैं जो जानकारी के अभाव या जागरूकता की कमी के कारण निवेश के लिए शेयर बाजार को नहीं चुनते हैं। शेयर बाजार के बारे में स्पष्ट जानकारी होने पर भी उनमें शेयर बाजार में निवेश करने की हिम्मत नहीं होती। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि लगभग एक सौ सात साल पहले एक मराठी व्यक्ति ने शेयर बाजार निवेश परामर्श कंपनी की स्थापना की थी, तो आप मुझ पर विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन यह सच है। डॉक्टर Babasaheb Ambedkar ने एक सौ सात साल पहले उस शेयर बाजार में कदम रखा था। डॉक्टर Babasaheb Ambedkar जी के व्यक्तित्व के कई पहलू हैं। उन्होंने एक ही जिंदगी में कई अलग अलग भूमिकाएं निभाई हैं, जिनकी भूमिका आज भी सभी के लिए आदर्श मानी जाती है। बाबा साहब एक महान वक्ता और राजनेता थे। पत्रकार, संपादक, लेखक, शोधकर्ता, समाज सुधारक भी थे। लेकिन आज हम उनके जीवन के दूसरे पहलू यानी बाबा साहब और शेयर बाजार के बारे में बात कर रहे हैं। उन्नीस सौ सत्रह में Babasaheb Ambedkar कोलंबिया में अध्ययन करने के बाद भारत लौट आए और आते ही उन्होंने एक कंपनी की स्थापना की। कंपनी का नाम क्या था? Stock and share. Company का एक कार्यालय था दलाल स्ट्रीट पर, जहां आज भव्य बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज खड़ा है। खास बात यह है कि उस समय बाबा साहब जवान थे। मात्र छब्बीस वर्ष की अल्पायु में, जब देश में इतनी सामाजिक प्रतिकूलता थी और आर्थिक दृष्टि से कोई शक्ति नहीं थी, तब वे समय से कितना आगे सोचते थे। आज के दौर में स्टार्टअप आदि चर्चा का विषय बन गए हैं, लेकिन सौ साल पहले सत्रह साल में बाबा साहब ने एक कंपनी की स्थापना की और वो भी शेयर मार्केट कंसल्टिंग, जिससे पता चलता है कि उनकी वित्तीय सोच कितनी आधुनिक और व्यावहारिक थी। आज इतने सारे स्रोत और जानकारी उपलब्ध होने पर भी बहुत से लोग शेयर बाजार की ओर रुख करने का साहस नहीं कर पाते हैं, या कई लोगों के अध्ययन से पता चलता है कि बाबा साहब ने सेंसेक्स निफ्टी से पचास साल पहले एक शेयर बाजार परामर्श कंपनी की स्थापना की थी।
इस महान व्यक्ति की समय से पहले दृढ़ता से सोचने की क्षमता। शुरुआत में शेयर बाजार के शेयरों ने कंपनी को अच्छा रिटर्न दिया। दो हज़ार चौबीस से पहले सोचने का मतलब है कि आज भी बहुत से लोग नहीं जानते कि मुद्रा व्यापार किस प्रकार का होता है। बहुतों ने इसके बारे में सुना भी नहीं है। आज निवेश के लिए बहुत सारे मंच हैं और सीखने के लिए सभी उपलब्ध हैं, लेकिन आप उतने ही मुद्रा व्यापारी पा सकते हैं जितने आप अपनी उंगलियों पर गिन सकते हैं। लेकिन बाबा साहेब शेयर बाजार के साथ साथ करेंसी ट्रेडिंग भी करते थे और उसी से सौ साल पहले एक बार बाबा साहेब को निवेश के लिए पैसों की जरूरत पड़ी थी। लेकिन जब उनके पास पैसा नहीं था तो उन्होंने अपने पारसी दोस्त नवल वाटेना से दो हजार रुपए मांगे। अब आप कहोगे कि कर्ज लेकर निवेश कौन करता है, पर फोन करते ही पंजाला रिस्क रिवॉर्ड और री अपॉर्चुनिटी और ग्लोबल इकोनॉमिक मिलती है। इससे लिए गए पैसों से भी रिटर्न पा सकते हैं। बात यह है कि बाबा साहेब ने भविष्यवाणी की थी कि आने वाले समय में जर्मन मुद्रा की कीमत बढ़ेगी और इसके लिए उन्होंने अपने दोस्तों से उधार लिए गए पैसे को मुद्रा में निवेश किया और कुछ ही दिनों में बहुत अच्छा लाभ कमाया। उन्होंने न केवल अपनी कमाई और उधार लिया पैसा लौट आया, बल्कि शाहू महाराज से दो सौ पाउंड भी लिए थे। लेकिन इस बार रुपये के मुकाबले पाउंड की कीमत में गिरावट से उन्हें कुछ निराशा हुई। कुल मिलाकर उनका साथ था। इस कंपनी का काम जबरदस्त चल रहा था, लेकिन सौ साल पहले निवेशक स्पष्ट रूप से उच्च जाति के थे। लेकिन बाद में जब यह पता चला कि इसे चलाने वाला व्यक्ति dalit है तो कंपनी बंद कर दी गई और अंततः जातिगत भेदभाव के कारण कंपनी बंद हो गई। यह एक और उदाहरण है कि सामाजिक मोर्चों पर लड़ते हुए कंपनी शुरू करना या उद्योग लगाना कितना क्रांतिकारी है। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना उन्नीस सौ चौबीस में बाबा साहेब ने की थी और इसके कुछ उद्देश्य बताए थे। उन्होंने यह भी लिखा कि उद्यमी बनाना भी हमारा लक्ष्य है। इतना ही नहीं, कृषि और औद्योगिक कौशल के लिए प्रशिक्षण भी इन उद्देश्यों में से एक था। बाबा साहब ने अपने मित्रों को एक पत्र लिखा और उसमें बाबा साहब के पुत्र यशवंत भी थे और पूर्ण मुकुंद दोनों को बैंकिंग और खुदरा व्यापार सिखाएं। बाबा साहब ने कहा। तो आर्थिक दृष्टि से बाबा साहब के विचार कितने स्पष्ट हैं। बाबा साहेब और उनके दोस्तों को तंबाकू का व्यवसाय स्थापित करने के लिए तीस हजार रुपए की वित्तीय सहायता भी दी गई थी। इतना ही नहीं, उन्होंने कई लोगों से पत्र व्यवहार भी किया ताकि बाजार में सामान को खरीदार मिल सकें। इसीलिए बाबा साहेब की बात करें तो उनका यह पहलू भी हमारी आंखों के सामने है और यही बाबा साहेब के प्रति सच्ची मानवीय श्रद्धांजलि है। दोस्तों, बाबा साहेब आंबेडकर जी एक महान समाज सेवी, विचारक और नेता थे जिन्होंने भारतीय समाज को समृद्धि और आर्थिक स्वतंत्रता की दिशा में गाइड किया।
उन्होंने समाज में विभाजन और असमानता के खिलाफ लड़ाई लड़ी और आर्थिक समानता की प्राप्ति के लिए काम किया। उनके विचार और कार्यों का एक महत्वपूर्ण पहलू था आर्थिक स्थिति के महत्व को समझाना। Babasaheb Ambedkar जी का उत्कृष्ट विचारशील दृष्टिकोण आर्थिक समृद्धि के प्रति उनकी अदृश्य सेवा और समर्पण का परिणाम था। उन्होंने दलितों, पिछड़ा वर्ग और अन्य समाज के वंचित वर्गों को आर्थिक स्वतंत्रता की ओर अग्रसर करने के लिए समाज में जागरूकता फैलाई। आर्थिक स्वतंत्रता का महत्व आंबेडकर जी के लिए बहुत अधिक था। उन्होंने समझाया कि बिना आर्थिक स्वतंत्रता के किसी समाज का पूर्ण विकास संभव नहीं है। उनके अनुसार आर्थिक स्वतंत्रता ही समाज के सभी वर्गों को समान अवसर और संभावनाएं प्रदान करती है। आंबेडकर जी ने विभिन्न उपायों की संभावना की जिनसे वह आर्थिक समानता को प्राप्त कर सकें। उन्होंने शिक्षा, रोजगार और आर्थिक विकास के लिए विभिन्न योजनाओं की बात की। उन्होंने भारतीय समाज को आर्थिक समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे अद्भुत कदम उठाए। एक महत्वपूर्ण पहलू आंबेडकर जी के विचारों में उनकी धार्मिकता भी थी। उन्होंने समाज को धर्मनिरपेक्षता की ओर अग्रसर करने का संदेश दिया। उन्होंने कहा कि धर्म को व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन से अलग किया जाना चाहिए और हर व्यक्ति को अपने काम के आधार पर मूल्यांकन करना चाहिए, न कि उनके जाति या धर्म के आधार पर। इससे समाज में न्याय और समानता की भावना को मजबूती मिलती है और हर व्यक्ति को अपने पोटेंशियल को समझने और उसे पूरा करने का अवसर मिलता है। तो दोस्तों, आपके इस विषय पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके बताएं। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय भीम, जय भारत, धन्यवाद।